So hello everyone, welcome back my YouTube channel. So friends, आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि जो भी स्टूडेंट बिहार के गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेने वाले हैं, तो फ्रेंड्स आप लोग को मैं बताऊंगा counselling से रिलेटेड बातें। तो आप लोग जो भी स्टूडेंट चाहते हैं कि बिहार से इंजीनियरिंग करें तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले रहिए और बेल आइकन घंटी प्रेस कर ले रहिएगा, ताकि फ्रेंड्स जैसे ही इसका Bihar Engineering का फॉर्म अप्लाई होता है तो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले अपडेट दे दूंगा। साथ साथ इसका रजिस्ट्रेशन होता है, counselling स्टार्ट होता है, रैंक कार्ड आएगा, उसके बाद आपको कॉलेज अलॉट होगा, तो सारा चीज़ जैसे ही कुछ अपडेट आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। तो अभी मैं बताऊंगा counselling से रिलेटेड कि किस तरह से मैंने counselling बहुत से स्टूडेंट के पिछले वर्ष किया हूं। तो बहुत से स्टूडेंट का इस बार counselling करवाना है तो उनको डाउट रहता है कि भैया किस तरह से होता है, क्या आप counselling किए हैं कि नहीं। तो विश्वास बहुत से स्टूडेंट का नहीं रहता है, इसीलिए मैं आपको दिखाऊंगा बहुत से स्टूडेंटों का, मेरे पास जितना भी डेटा है अवेलेबल है उतना मैं दिखाऊंगा, तो बहुत से आपको एक अंदाज़ा मिल जाएगा कि हाँ किए हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं कि उस समय जब एडमिशन हो रहा था उस समय मैं counselling किया था। यहाँ पर देख सकते हैं Bihar combined entrance competitive examination, और यहाँ पर देख सकते हैं Bihar BE btech counselling 2022 round first, जो कि फर्स्ट राउंड के लिए अप्लाई हो रहा था। आपको मैं दिखाता हूँ। फ्रेंड्स आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको सारा प्रोसीजर पता हो सके कि किस तरह से counselling करते हैं। और जो भी स्टूडेंट का कहना है, जो भी चाहते हैं कि counselling करवाएं, तो आप लोग JEE मेन का स्कोर कार्ड भेज सकते हैं मेरे व्हाट्सएप पर, आपको मैं सारा चीज़ें आपको बता दूंगा वहां से। तो देख सकते हैं कि एक स्टूडेंट है प्रभाकर कुमार और इसका यूजीसी आईडी ये है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरह से इसे मैंने counselling किया था। और टोटल यहाँ पर मैं बता दूं कि टोटल चॉइस मैंने 49 किया था और राउंड फर्स्ट का है। लॉकिंग स्टेटस जो उस समय था अनलॉक किए हुए थे, उसके बाद लास्ट में लॉक कर दिए थे, तो अनलॉक का यह पीडीएफ है। और फ्रेंड्स किस तरह से यह स्टूडेंट चाहता था कि हमें कंप्यूटर साइंस मिल जाए सबसे टॉप कॉलेज में, तो हम किस तरह से इनका counselling किया था, तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे कि ये इंस्टीट्यूट बहुत सा आपको देखने के लिए आपको रहेगा कि भैया आप जिस तरह से बता दीजिएगा उस तरह से तो मैं खुद कर लूँगा, तो ऐसा बातें नहीं है कि आप लोग खुद कर पाइएगा। और बहुत से स्टूडेंट जिनका एक्सपीरियंस है वो ज़रूर कर लेंगे, और जिनको नहीं पता है कुछ भी तो उनको दिक्कतें आएंगी, क्योंकि फर्स्ट राउंड में हो सकता है, लेकिन सेकेंड राउंड में यदि अरेंजमेंट सही नहीं रहेगा तो आपको सेकेंड राउंड में कोई भी कॉलेज भी नहीं मिल पाएगा, ना एडमिशन हो पाएगा। तो इसीलिए कह सकते हैं कि आप लोग जो भी हैं पेड counselling करवाइएगा। तो आप लोग सारा डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिला हुआ है, तो वहाँ से आप लोग कांटेक्ट कर सकते हो।
तो देख सकते हैं जैसे कि ये चाहते थे कि टॉप कॉलेज के कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिले, तो मैंने कैसे किया था। तो देख सकते हैं एमआईटी के सारा पहले आपको तो क्या होगा कि जब counselling स्टार्ट होगा उसमें सारा कॉलेजेज अवेलेबल रहेंगे, सारा आपको एडमि जो एकेडमिक प्रोग्राम नेम है, जैसे कि जो भी ब्रांच उस कॉलेज में है तो सारा आपको ब्रांचेज आ जाएंगे उसमें। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि एमआईटी के मैंने सबसे पहले आईटी डाला क्योंकि वो आईटी भी चाहता था। उसके बाद भागलपुर में देख सकते हैं कंप्यूटर साइंस है, बख्तियारपुर में computer science, Bakhtiyarpur engineering college में देख सकते हैं कि इंटरनेट और थिंग्स भी था सीएससी ब्रांच में ही। फिर गया के डाल दिए, नालंदा, दरभंगा, चंडी हो गया, मोतिहारी हो गया, सीतामढ़ी हो गया। तो ये सब कॉलेज का सबसे पहले हम कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग डाले हैं। उसके बाद फ्रेंड्स वो चाहते थे कि नहीं, और यहाँ पर जो कि देख सकते हैं कि टॉप नाइनटीन ट्वेंटी तक मैंने कॉलेज जो सिलेक्ट किया हूँ, जो कि टॉप ट्वेंटी तक के कॉलेजेज अच्छे होते हैं। तो यहाँ मैं सबसे पहले कंप्यूटर साइंस डाला। और वही ऐसा भी स्टूडेंट रहता है जो कि ब्रांच पर डिपेंड करते हैं कि ब्रांच हमें नहीं चाहिए, हमें कॉलेज चाहिए। तो हम क्या करते कि पूरा कॉलेज के सेलेक्ट करते, वही कॉलेज के दूसरा दूसरा अदर अदर ब्रांच डालते। जैसे कि मुजफ्फरपुर में जो जो ब्रांचेज है, जैसे आईटी है, कंप्यूटर साइंस है, सिविल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स है, जो भी आपका ब्रांच है तो सब मैं डालता। तो ये ब्रांच वाइज बोला था कि हमें ब्रांच केवल चाहिए, कॉलेज कोई भी हो लेकिन टॉप वाला हो। तो इस तरह से मैंने counselling किया था। अब मैं दिखा देता हूँ कि, और ये ऐसा नहीं है कि कोई आपका फेक है, यहाँ पर देख सकते हैं सारा चीज़ें यहाँ पर लिखा हुआ है, डेट, स्टेटस, टाइम के साथ है, ऐसा नहीं है कुछ। तो ये जो कि इस तरह से हम करते हैं, सारा चीज़ आपको करके देंगे। और मैं आपको दिखा देता हूँ कि कितना स्टूडेंट को मैंने, जितना भी मेरे पास डेटा भी है उतना का मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो कि देख सकते हैं कि एक प्रभाकर जैसे कि मैंने आपको दिखा दिया, उसी तरह देख सकते हैं कि मैंने यशवंत कुमार को मैंने किया था, इसका ugeac आईडी भी देख सकते हो, ऐसा नहीं कि कुछ यहाँ पर है। और यहाँ counselling भी देख सकते हैं बीए बीटेक 2022 के लिए है। उसी तरह आपको मैं अगला दिखा देता हूँ जितना मेरे पास है counselling का। तो यहाँ पर देख सकते हैं वर्षा यादव को मैंने किया था बीए btech counselling 2022। उसी तरह अगला मैं दिखा देता हूँ, नैन्सी कुमारी है जो कि यहाँ पर देख सकते हैं, ugeac आईडी भी देख सकते हो, बीए btech counselling 2022। तो बहुत से स्टूडेंट मेरे से counselling करवाया है, सारा के कॉलेज मैंने टॉप कॉलेज में ही दिलवाया हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ugeac आईडी संकल्प शेखर हैं और बीटेक बी बी counselling के लिए किए थे, तो यहाँ पर भी देख सकते हैं। उसके बाद अगला देख सकते हैं कि पुष्पा कुमारी है, इसका भी मैंने किया हूँ। उसके बाद देख सकते हैं अभिषेक पाल का, तो अभिषेक पाल का भी देख सकते हो कि मैंने counselling किया हूँ। तो जितने पास है मेरे पास अभी इतना अवेलेबल है, तो आप लोग यदि करवाना चाहते हैं counselling तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हो, मैं सारा चीज़ आपको बता भी दूंगा। और कोई भी आपको डाउट रहता है से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट भी कर सकते हो। तो इस तरह से आप कर सकते हो, सारा चीज़ मैं आपको बता दूंगा भी। वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर जो भी स्टूडेंट पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले रहिए, ताकि आपको सारा चीज़ें आपको जैसे ही अपडेट कुछ आता है तो आपको पता चलता रहे। तो चलते हैं, thank you so much friends.